हेलो माई डियर स्ट्रेंट्स इसले लेक्चर 5 में आपको कोर्शन नम्बर 71 तर्ड बताया था हूं आप कोर्शन नम्बर 72 से आपको बताने जा रहा हूं इसको ज्यान से देखिए ठीक है कोर्शन नम्बर 72 में है फिल इन ब्लैंक्स इसमें कुछ खाली जगा दिया हूगा है उसको हमको भरना है उसमें क्या होगा जैसे ऑप्शन ए में दिया हूगा है 3 x 8 is equal to क्या होगा है ठीक है वैसे ही दी में दिया है 5 x 0 is equal to क्या होगा ठीक है अब इसके लिए आपको करना चाहा है सबसे पहले आप टेवल याद कर दिएगा ठीक है 2 x 20 अदल दो से लेकर 20 तक आप टेवल याद कर दिजिएगा तो इसमें इतना भी शॉट टाइप का मॉल्टिप्लाई आएगा और इस टाइप से लिया होगा हो और बॉक्स दिया हो तो टेवल अगर आपको याद रहेगा तो इसको फिल करने में आपको आसानी होगा ठीक है तो सबसे पहले आपका ठाम दिया है कि दो से लेकर 20 तक आपको टेवल पूरा याद कर लेका है ठी टेवल ग्याद करने के बाद आप देगे इसको 3 x 8 is equal to क्या है तो 3 का टेवल आप एक टाइम्स पढ़ेंगे है है हना तो 3 एक चाहा है कितना आपका है 24 तो इसमें हम क्या फिल करेंगे 24 वैसे ही यहाँ पर है 5 x 0 जीरो में आप कितरे भी डिट्स रेकर मल्टिप्लाइब करते हैं तो आपका क्या होता है जीरो होता है वैसे ही इसमें और भी बहुत साथा टाइप दे सकता है तो अप्टेवल याट की लिए गा और उसको फिल की लिए ठीक है चलिए चलिए नमबर 74 वैसे नमबर 74 में जो कि एट वीट्स मदब आख सब्ता में कितने दिन होते हैं आप लोग पिछले क्लास में इसको पड़े होँदें यहां पर रिवीजन के तोर पर में अब्सक्राइब फिर्स चेटर सब्सक्राइब आपको कुछ याद होगा है अव्ट सब्ता में एक इंट में इस में कितना दिन होता है अगर जाओ हो तो आपको ऐसे ही आपको टोटन नमबर ऑफ डेश इसको अगर बता दों तो उतना आप याद कर सकते हैं ठीक है लेकिन अगर आपको याद नहीं हो तो इसको बनाने का प्रोसेस भी मैं आपको बता देता हूँ चुकि अगर एट वीक्स है, तू मिक्स है, तू मिक्स है, फाइब वीक्स है, यह जितना भी है, उसको बनाना कैसे है, तो बनाने के लिए आपको एक अरीका बता देता हूं, उसी सबसे जूमी आएगा उसको बना दीजिएगा, ठीक है? पूछ राना की, एट वीक्स में कितने दिन होता है, तो सबसे पर दे, आप यह याद कर भीजिए, कि वन वीक इन इक्वल टूटू सेवेन देल्स, मतलब एक वीक्स में कितना दिन होता है, साथ दिन होता है, ठीक है? अब इसमें से आपको जितना भी मी क पूछता है, यो से इसमें क्या पूछ रखा है? 8 वीक्स में कितने दिन होता है, तो इसको आप याद कर चिए, 1 वीक में 7 दिन होता है, तो इसको हम लिखेंगे, 8 वीक इस इप्वल टू, 7 इन इन एक्वलेलट पिवक्तिसिक्स, तीको इतने दिन से मल्टिप्लाइ कर देंगे आ जाएगा इसमें कोई दिक्कत नहीं हो आपको ऐसे ही आप इसको एट वीक्स सेवन वीक्स तू वीक्स जैसे भी हो यहां पर अलग अलग फिल्कर करके आप बनाएगा को जाएगा इसे आप पर एट वीक्स में 56 बेज उता है इसमें पूछ रहा है एक इंसेक्ट के पास कितना लेग है शे ले हैं इंसेक्ट मिन क्या होता है इंसेक्ट मिन्स या होता है इसके पास छेले बहुता है तो how many legs do 9 insects have 9 insects के पास कितना बेग बहुत होगा है तो 1 के पास कितना है 1 के पास 6 है हैना आपको क्या पुछ रहा है 9 में कितना होता है तो आप क्या करेंगे 9 इंटू 6 एक के पास कितना है एक के पास 6 तो 9 के पास 9 इंटू 6 इतना होता 54 ठीक है इसमें अगर 10 पुछता है तो इसमें 10 से मुटिप्लाई कर देजिए 8 पुछता है तो 8 से मुटिप्लाई कर देजिए अतलब जितना पुछता हो को अपना साब मुटिपलाइ कर दीजिएगा तो दो जाएगा ठीक है पोर्शन नमबर सेंटी सिक्स पोर्शन नमबर सेंटी सिक्स में क्या है उस्टा आ है मांसी का उम्र कितना है मांसी का इसमें दिया हुआ ना मांसी सेवन या ओल्ड और यहार प्रोदर इस ट्वाइस एड ओल्ड एड से इड मतल यह जिक्ने उम्र किया है उसचे दो गुना ज्यादा ट्वाइस ट्वाइस मेंस दो गुना ज्यादा उसके भाइस काम है तो क्या करेंगे दो गुना है तो सेवन इसका है सेवन इंटू तू अठीक है इस इपर तू कितना होगा तो इसके भाइस का मूर्ड इतना होगा तो यह जितना एज है इसका उसमें तू से मुल्टिप्लाई कर लेंगे फिर उसका जो अठीक है इसका आफना इतना जाएगा चलिए पोर्शन नम्बर सेवन इसका आपको बता दिया था ठीक है अब पोर्शन नम्बर सेवन इसका डिखा हुआ है Kow éili ten times five less than six times Nine टेकल है तो यह 10x5 जो है जिस दाइन 6如 9 तो जिस पिंगे छोटा है तो तो 6 x 9 मतलब क्या होता है 6 x 9 और 10 x 5 means क्या 10 x 5 इंटू 10 x 5 इंटू 10 x 5 इंगे जितना इंटाइम्स जो भी दिया हुआ हो उतना मुल्टिप्लाई होता है ठीक है लेकिन ये 10 x 5 जो है ये 10 x 5 जो है ये 6 x 9 से छोटा है तो वो कौन सा नमबर होगा है ये पुछ राना तो देखिए तो 6 x 9 इंगे 6 x 9 minus 10 x 5 इंगे 10 x 5 जब बुकरें के 6 x 9 इंगे पितना आता है 54 और 10 x 5 का 50 तो 54 minus 50 is equal to 4 तो ये आपका एंसर इसका 4 हो जाएगा ठीक है चली कोर्षन नमबर 78 जो है सेम कोर्षन नमबर 75 के तरह है है ना 75 में दिया थाना कि एक इंसेक्स के पास 6 लेक होता है तो 9 इंसेक्स के पास कितना लेक होगा तो आप को मल्टिप्लाई ही करना है तो उसको आप सेम वैसे ही मल्टिप्लाई कर लेंगे तो पोर्षन नमबर 79 और पोर्षन नमबर 80 ये दोनों आप द्यान से देखेंगे रिए किया कि देखेंगे आपार मुडिप्लिकी केसे के रिए एक मोलिकर प्राम तो अबषदू अकियो हुआ घूल चेमघएला है तो इसक्या फीर मतल कहरा है।ämä मोलकिप्लिकी केसे कि वाल नहां झारेक्ट इसमें दूटाइप बाता है मौल्टिप्लिकेशन में दिया हूं इसको बना दिया हूं इसको बना दिया हूं तो दिमीजन साट इस फोलॉइं मुट्रिकेशन फार्ड इसको तू दिमीजन पनाना है अचली छुछ इंटो सेवें इकोलटो 42 यह आपके अप्शन में कितना लिया हुबा है अब इसी को हमको दो में बनाना है तो चलिए तो 6 इंटू 7 इसको कितना होता है टेवल याद होगा ना 6 से बेंजा 42 और उसको डिवीजिन फैक्ट्रों बनाने के लिए यह तो रिजल्ट जोगी आया है 42 उसमें हम एक बार इसे डिवीजिन करेंगे और एक बार इसे डिवीजिन करेंगे ठीक है अतर एक बार 6 से और एक बार 7 से तो 42 दिवाइदेद वाई 6 इस इटना होगा हो जाएगा है ना और वाइशा ही 42 divided by 7 is going to 6 हो जाएगा यानिके इसे रिजल्ट में एक बार इसे और एक बार इसे क्या करेंगे हम दिए करेंगे वाइशा ही option number 3 में 5 into 4 is equal to 20 तेसमें क्या करेंगे परले यह जो रिजल्ट दिए गार आ है है इसमें एक बार हम एक बार इसे और इसे में एक बार इसे औरल्ट आएगाओ जतने क्या करेंगे ट्वेंगे 25 packets फोक्ट है looks melly सबिल्ट दिए दिए जब दिए जब है खब एक अज्से यह। में जुल्ट करेंगेija को जुड़ है ओन्प लिएρα क् wow here multiplication fact for each of the following division facts अब इसको same वोई चीज है यहाँ पर क्या था multiplication form में दिया हुआ तो division में किया यहाँ पर division में दिया हुआ तो इसको multiplication में करना है ठीक है तो इसको यहाँ पर क्या है यह दिया 10 divided by 5 is equal to 2 अब हम इसमें क्या करेंगे 5 x 2 is equal to 10 और वैसे ही 2 x 5 is equal to 10 वैसे ही प्रोसेस सेम है इसको इसको इवारा समझ देजिए और वैसे ही इसको बनाएगे बाखी ओप्शन दिया हुआ है उसको आप बनाएगे आई से कोई कर जाने आपको नहीं होगे फिर नेक्स लेक्षन में बनाएगे